Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं India के दो और Beaches को जो है BLUE FLAG Tag यहाँ पे मिल गया है। कल ही ये न्यूज़ आ गई थी और कल जो है मैं यहाँ पे इस पे वीडियो बनाने वाला था, लेकिन कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से जो मैं यहाँ पे वीडियो नहीं बना पाया। India की एक बहुत बड़ी कोस्ट लाइन आपको देखने को मिलेगी और बहुत सारे स्टेट्स जो हैं कोस्ट लाइन को यहाँ पे टच करते हैं। एक तरफ आपको ईस्टर्न घाट देखने को मिलेगा, एक तरफ वेस्टर्न घाट आपको देखने को मिलेगा और India में बहुत सारे Beaches भी हमको देखने को मिलते हैं और इन सब Beaches को एक टैग दे दिया जाता है जिससे यहाँ पे ये शो होता है कि ये कितने क्लीन है, यहाँ पे, अ, प्रॉपर जो सेफ्टी है वो यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं। तो बेसिकली बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस BLUE FLAG Tag के अंदर में आती हैं और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। ये आर्टिकल हिंदुस्तान टाइम्स का है। Two more beaches in India awarded prestigious blue flag tag. Now India में पहले जो है आठ बीच ऐसे थे जिनको BLUE FLAG Tag जो है यहाँ पे दिया गया था और अब दो Beaches और जो है उनको यहाँ पे मिल गया है प्रेस्टीजियस BLUE FLAG Tag. अब ये Beaches यहाँ पे कौन-कौन से हैं, तो एक बीच है Kovalam जो आपको मिलेगा, अ, केरल में और एक है यहाँ पे Puducherry में। तो बेसिकली दो Beaches को जो है BLUE FLAG Tag यहाँ पे मिल गया है। Puducherry का पहला ऐसा बीच है जिसको यहाँ पे BLUE FLAG Tag दिया गया है। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि BLUE FLAG Tag यहाँ पे होता क्या है, तो काफी कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा जो लोकेशंस है Beaches की वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, MM Academy app को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोज लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। नाउ देखो, वीडियो को शुरू करने से पहले एक क्वेश्चन पूछूंगा, इनमें से कौन सा स्टेट है भारत का जिसकी सबसे लंबी कोस्ट लाइन आपको देखने को मिलेगी? वह कौन सा स्टेट है भारत में जिसकी तटरेखा सबसे ज्यादा लंबी है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, गुजरात, गोवा, केरला। तो कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करो। वीडियो के अंत में जो है मैं आपको आंसर प्रोवाइड करूंगा। नाउ देखो, BLUE FLAG certification की अगर हम बात करें तो इसको 1985 से स्टार्ट किया गया था फ्रांस से। तो फ्रांस से इसकी शुरुआत हुई थी BLUE FLAG certification की, मतलब Beaches की क्लीननेस को देखते हुए Beaches में कितनी सेफ्टी है, अ, प्रॉपर सिस्टम यहाँ पे अवेलेबल है या नहीं, Beaches को इन सब पैरामीटर्स पे यहाँ पे चेक किया जाता है और उसके बाद BLUE FLAG certification जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। नाउ अगर हम बात करें भारत की तो 6 अक्टूबर 2020 को करीब 8 ऐसे बीच हैं जिनको BLUE FLAG certification जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया गया था, जिसमें अंडमान एंड निकोबार का भी जो है यहाँ पे बीच था। और अब 2021 में इन 8 Beaches को जो है यहाँ पे फिर से वापस टैग दे दिया गया है BLUE FLAG का। और दो Beaches यहाँ पे ऐसे हैं जिनको BLUE FLAG Tag जो है दिया गया है। एक है Kovalam जो आपको केरला में देखने को मिलेगा और एक है Eden जो आपको Puducherry में देखने को मिलेगा। Eden से कंफ्यूज मत कर लेना Eden गार्डन को। Eden गार्डन जो है क्रिकेट स्टेडियम है जो आपको देखने को मिलेगा कोलकाता में। अब एक बार मैं चाहता हूं कि आप यहाँ पे लोकेशन देख लो, तो बेसिकली ये है India का मैप और यहाँ पे जो है बेसिकली आपको मिलेगा Puducherry, ठीक है। तो Puducherry के बिल्कुल साउथ में आपको यहाँ पे मिलेगा Eden बीच। फिर उसके बाद अगर हम बात करें Kovalam बीच की, तो ये आपको तिरुवनंतपुरम के पास मिलेगा। तो ये केरल है, केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम और इसके साउथ में जो है आपको यहाँ पे ये बीच देखने को मिलेगा। तो ठीक है, मतलब टोटल India में दस बीच ऐसे हैं जिनको ब्लू टैग का certificate जो है यहाँ पे मिल गया है। लेकिन ये BLUE FLAG Tag होता क्या है? देखो बेसिकली जो एक ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड इको लेबल है ये BLUE FLAG certification, इसमें करीब 33 जो क्राइटेरिया है वो आपको देखने को मिलेंगे। इसमें जैसे एनवायरमेंटल एजुकेशन है, इंफॉर्मेशन है, बाथिंग वाटर क्वालिटी है, एनवायरमेंटल मैनेजमेंट है, सेफ्टी है, सर्विसेज है। तो Beaches में जो जो फैसिलिटी यहाँ पे अवेलेबल है, जैसे कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है Beaches में सेफ्टी का, वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से अवेलेबल है या नहीं, बाथिंग वाटर क्वालिटी यहाँ पे कैसी है, यहाँ का जो एनवायरमेंटल एजुकेशन है और इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पे कैसी है। तो इन सब पैरामीटर्स पे Beaches को यहाँ पे रखा जाता है और उसके बाद BLUE FLAG का जो certification है वो यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। और देखो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है क्लीनलीनेस, जो कि आपको बहुत ही कम Beaches में देखने को मिलेगा। इसलिए भारत में सिर्फ दस बीच ऐसे हैं जिनको BLUE FLAG Tag जो है यहाँ पे दिया गया है। अब देखो ये जो टैग है यहाँ पे देता कौन है, तो फाउंडेशन ऑफ एनवायरमेंटल एजुकेशन, जिसको एफ ई ई कहा जाता है, ये डेनमार्क बेस्ड है, एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो BLUE FLAG certification जो है यहाँ पे देती है। इसके अलावा हर साल जो रीसर्टिफिकेशन है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। ऐसा नहीं है कि किसी बीच को अगर एक बार यहाँ पे BLUE FLAG Tag मिल गया तो ये हमेशा के लिए हो जाएगा, नहीं, हर साल जो है यहाँ पे रिन्यू होता है, Beaches को यहाँ पे नॉमिनेट किया जाता है। उस, उसके बाद ये जो ऑर्गेनाइजेशन है BLUE FLAG Tag जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड करती है उन Beaches को। ना वापस आते हैं हम अपने क्वेश्चन पे, तो हमारा क्वेश्चन था इनमें से कौन सा State है जिसकी सबसे लार्जेस्ट कोस्ट लाइन हमको भारत में देखने को मिलती है, तो सही ऑप्शन है गुजरात। गुजरात की जो है आपको एक सबसे बड़ी जो है तटरेखा देखने को मिलेगी, मतलब लार्जेस्ट कोस्ट लाइन जो है आपको भारत में गुजरात State की देखने को मिलेगी। तो इसी के साथ ये था इस वीडियो का, और उम्मीद करता हूं कि आपको जो है यहाँ पे काफी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप उस जगह से बिलोंग करते हो जहां पे ये Beaches हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। इसी नोट के साथ ये था इस वीडियो का, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।